हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें लागे करें गुल करें लान हमारी संस्कृती बहुत चारी परंपर आउसे जुड़ी हुई है ऐसे ही एक परंपरा है मासिक धर्म मतलब मन्थिली पीरेट चाइटें कल पूने में गाइतरी नाम की महिला को मासिक धर्म के कारण मंदिर के अंदर जाने से रोक दिया गया था आज उसी महिला के घर प्रख्यात धर्म आचारिय स्वामी निरंजन जी खुद भोजन पर पहुच रहे है हमारे एक्राउन रेपोर्टर्स ने हाँ स्वामी जी के साथ है आईए देखते हैं इस पर इनकी क्या टिपनी ही यह बहुत ही आम और सरल बात है मैं अपने भक्तों को बताना चाहता हूँ कि मासिक धर्म यह स्त्री को मिला हुआ सुरुष्टी का वर्दान है इसी वज़े से वो स्रुष्टी में एक नया जीव पैदा कर सकती है मासिक धर्म से गुजरते हुए महिला को रोकना उसे खाना पकाने न देना उसे पुजापाट न करने देना यह सद्यों पुरानी बात है और कुछ नहीं उन्हें इस सबसे इसलिए दूर रखा जाता है कि इन दिनों में उन्हें ज्यादा कर्ष्ट नहों आज साफ सफाय में तुम भी ध्यान देना और सुनो किशन यह टोकरी मार टेबल पर रखतो और यही बात समझाने का सबसे आसान तरीका मुझे यही लगा के मैं गायत्रिक के हातों बना खाना खाऊंगी जय काल जय काल जय काल इस स्वामेजी बहुत सही कि है हम कितने नसीव वाल है आज शाम को स्वामी जी हमारे घर भी आ रहे है जब स्वामीजी आएंगे तब उन्हें जीवर के देख भी लेना और उनके पैर भी छो लेना, चलो अब, जैकाल, जैकाल, काजल, स्वामी जी का कमरा रेडी हो गया, हाँ हो गया, मैं फिर से एक बार देख लेती, अच्छा, मैंने सामान की लिस दी थी, सब ला लिया है ना, सब ला दिया है, तुम बिल्कुल भी चिंता मत कर कुछ भूले तो नहीं, शाम को स्वामी जी आ रहे हैं स्वामाद्ट क्या चाहिए? वो तो बत्याए, मड़ुखे एक, बैल की मुर्थी चाहिए. बैल की मुर्थी? वो भी गंदपती के वक्त में? है क्या? नहीं तो मार्केट में और भी दुकाने. नहीं बताओ को. प्रॉषी के लिए मेरे मेरे बैटे की मांसी खालट ठीक नहीं. अगर इसकी मांसी खालट ठीक नहीं, तो इसे घर में बन रखो. बहार लेके क्यों गुमती फिरती हो और अगर इसने किसी के साथ गलत कर दिया तो क्या पुलिस को भी यही बताती फिर होगी? इसनी बहार कहा है? सब गलत है, खुद पर काबू राखा कर, कुछ गलत नहीं आई, मेरे दोस्तों ने कहता है ऐसा करने को, उन्होंनों तो मुझे वीडियो भी दिखर दूर एसे दोस्तों से, एक बात सुन, तेरी शादी करा रही हो ना मैं, उसके बाद अपने बीवी को जैस से चाहिए चुना, कोई कुछ नहीं कहेगा पक्का, हाँ, जाके खोड़ उसे कुछ पूरी शादी को ना लिए, अने, क्या हुआ, आई, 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 कितनी वार बोला, चिल्ला है मत कर, आई, पनको, पनको देखो, बुखार आ गिया है ठीक है, मैं देखती हूँ मुझे अशुद्धी बिल्कुल पसंद नहीं है आईये, स्वामी जी, आईये काजल, तुम क्या कर रही हो, मैंने दुम्हें कहा था, स्वामी जी के आने से पहले, सब काम हो जाना चाहिए जी, सब हो गया, मैं बस देखने आया थी, सब ठीक है कि नहीं स्वामी जी को रात को पानी पीने की आदत है गरम पानी रखती है? जी, रखती है जैकर झाल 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 जैसे हर चमक्ती हुई चीज सोना नहीं होती, वैसे ही हर सफेद धोती पहने स्ष्लोक बोलने वाला इंसान साधू या संथ नहीं होता कल तक हम जिसे ओरतों की इज़त करने वाला एक महान संथ समझ रहे थे, दरसल वो एक राक्षस था इस भेस में उसे नाचाने कितनी ओरतों के जिंदीगी बरबात करती है आज हमारे साथ एक ऐसी ही मैला है जो ये दावा करती है कि स्वामी निरंजन जी ने उनका बलातुकार किया है तो बताएए काज़ जी, मैं हेमन जी के घड़ पर काम करती थी राशी दी और हेमन जी बहुत अच्छे लोग है वो लोग स्वामी जी को भी बहुत मानते है पिछले अपते स्वामी जी पूजा करने उनके घर आय थे फिर उनोंने प्रेशाद में नशे की गोली मिला दी और मुझसे सबर्दिस्ति करने की कोशिश की आपको पता है ना, क्या कह रही है आपके पास इस बात का कोई सबूत नहीं है तो लोग इस बात पर यकिन नहीं करेंगे मेरे पास सबूत है तो ये साबित हो चुका है कि स्वामी निरंजन एक ठूंगी बाबा ही नहीं बल्कि एक क्रिमिनल भी है अब सवाल ये है कि क्या ब्रशासर उन पर कड़ी से कड़ी कारवाई करेगा पोलिस परशाइसन! पोलिस परशाइसन! एक मींड, एक मींड, हमें नीरंजन स्वामे से मिलना है उंसे बातचीत करेंगे आप क्या बात करेंगे? ये सारे इंजाम जूटे हैं वह सब फॉटो नकली है मैडम इसलिए तो हम लोग आये सच और जूट का पता लगाने तब तक आप शान्ती बनाए रखे और हमारे साथ खड़े रहे देखे सर हमेशा जो दिखता है वही सच होता है ऐसा नहीं उस लड़की ने आपको वही दिखाया जो वह दिखाना चाहती थी ये लड़की काजल चार दिन पहले मेरे आश्रम में आई थी पयसे ने चाहिए था? किया है? क्या मसाख? कुर मैने नहींूं झानते हो आप जानतों कॉई ने जानते हो और लोग आपके बादड़ पर यकिन करे गए है क्यों है? सबूत तो मेरे पास है? इकने पैसे चाहिए तुमें? पैसे नहीं चाहिए उसको पैसा नहीं चाहिए था फिर क्या चाहिए था पता नहीं ना उसने कुछ मांगा ना कुछ बोला बस वहां से चली गए बाद में मैंने उसे ढूंडने की उससे बात करने की बहुत कोशिश की लेकिन तब तक वो न्यू चैनल पहुच चुकी थी चलो मान लिया आपकी ब क्यों यह देखिये सर्फ मेरा इतना बड़ा आश्रम है हजारों भक्त है मेरे अपने अपने घरों में भगवान के साथ मेरी तस्मीर लगाते हैं लोग है अगर यह सब बाते फैल जाती तो उनका भरोसा तूट जाता है तुम सौमी निरंजन बाबा की यहां कई थी वीडियो दिखाने कॉन सा वीडियो सर मुझे समझ नहीं आया देखो काजन चुपके से वीडियो लेना असान है लेकिन फोटो लेना जाधा मुश्किल क्या मेरा क्या पहले से रेडी था तुम जानती थी क्या संकर आने वाला ह हां, तीन महीने पहले वो आयते और उन्होंने वही किया था तो मुझे लगा यह लोता रस्ता है उनका सच सामने लाने का तीन महीने पहले इतने दिन तुम चुप बैचे हो उन्होंने धमकी दी थी मुझे जान से मारने की मैं बहुत जादा ड़ गई थी वो मुझे बहुत अजीब सल्लकर है, मुझे घार जाना आया, लेके जाओ यूसको, चुलो जाओ, जाओ सर, ये काजल जूड बोल रहे है या सच, वो पता नहीं, लेकिन इसका एम कुछ अलग है, नहीं तो पैसा लेके चुप बैच्टी थी, मुझे लगता है जो हमें दीख रहा है वे सच नहीं, सच कुछ और है है एए, ऐसे कैसे आई तु? हाँ, मुझ चपाने से कि अथ तुनीया सचे बदर लेगी, क्या? मेरा घर है ये, क्या बोल रहे हो आप? लेकिन ये इजजटवालों का महुला है, सब्सबी आप एक और उरतो कियसा बोल सकते ये औरत कोêt? वो तुझे भी भेशरम कहीकी अब हम लोग कुम को यहां पर रहने नहीं देंगे मुझे नहीं बना, यह सब क्या हो रहा है? मैंने तु सिर्फ सच का साथी है था. देख, देख, जो कुछ भी हुआ है, उसमें तेरी गलती नहीं. तु रो मत. अभी वी से अकल नहीं आई! सब पर बाद सर्फ जासर किने! अब के जान लेगी हमारी? चल अंदर, चल! काका सुनिये दो! काका! काका! हर चीज का एक वक्त होता है, बेटा. और अब वो वक्त आ गया है. मतलोग, वो तुम्हारे दोस्त, जो तुमको वीडियो दिखाते थे ना? वो सब कुछ, तुम तुम्हारी भीवी के साथ、 और सिफ तुम्हारी भीवी के साथ कर सकते हो, समझी? चावो तुम्हारा वेट करें! विखास, विखास, तुम्ही चोड़ दूँ, चानि दू, चोड़ दू! चोड़ दू! रशीखोनो? हाँ विकास, जाण लग, जाण लग, मुझे एंग विकास, नहीं काजल की मेडिकल रिकोड़ सेक्शल असॉल्ट नहीं है सर क्योंकि ना है कोई स्ट्रगल के निशान है और ना है कोई इंजरी हां सर लेकिन काजल सेक्शुएली अक्टिव है यह काजल क्या चीज है क्या सोच रहे हो खान सर यह सिसी डीवी फूटेज में काजल आश्रम में इंटर होने से पहले लक्षुमन से बात कर रहे है आश्रम से एक और इंफोमेशन मिलिये मोहित नाम का एक आदमी है जो आश्रम का सारा फाइनान्स संभाद नहीं लेकिन दो महिने पहले उसे उस पोस्ट से निकाल दिया गया लेकिन वह अब भी आश्रम का ट्रस्टी है निकालने की वज़े सर आश्रम में मम्ता नाम की एक औरत है जिसने मोहित पर सेक्शुल असॉल का आरोप किया था लेकिन सर ये बात पुलिस तक नहीं पहुची क्योंकि आश्रम के रेप्यूटेशन का सवाल था आश्रम का घनार कि न निकाल दिया उसे क्यों हमारे भग्वान का अपमान करेगी तो सजा मिली कि न उची ईसे अम इतना मानते है, इतना फूच्छते है उनके झिलाब ऐसे गंड़या रोप. जीफकाल, जेकाल. वह अब टीने सालों से काम कह रही थीöh? दो साल में उसका उसका अड्रेस नहीं पता I mean लिखाओगा मैंने कहीं लेकिन मुझे याद नहीं अरे आपने अपकी डाइरी में लिखा है हम लाते है एक लड़की चुक्के से आपके बेडरूम में जाती है यह कैमेरा चुपा दिया और वीडियो बना दिया आपको पता नह चलता नहीं हमें बिलकुल पता निए और दरसल वह एक तम चालू लड़की थी और उसके पसर कि एमन जी कि ऐसी कुछ बात है जो आप आप आपना चाहते है कि नहीं कुछ नहीं पापा पलक को किद्ना करने में और ये सब जो कुछ भी हो रहे है उसमें कहीं आपका हत तो नहीं है ना पागल हो गई क्या एक खीच के दूँगा तो पलक कहा है बाबा विकास क्या हुआ क्या हुआ क्या गोल रहे हुआ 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 है आप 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 अप्रह भागराई तो कहा भागरे तो इस नहीं हुआ है तो इसको परिशान मत करो अब आप जयो कास मेरी बात सुन? आई! मुझे भूक लगी, आप नूड़स बना तो नाई नहीं आप ज़ाए आप कास मेरी बात सुन? मुझे नहीं नहीं आप नूड़स बना ओड़ना, मुझे भूपी लगी है सरहाथ ही दो देखा होगा आपने यह स्वामी भी वैसा ही है उस ममता ने स्वामी के कहने पर जूटी गवाई थी ताकि वो दो लाग डॉलर वाला स्केम बाहर निकले कितना? दो लाग डॉलर? स्वामी जी पैसा कमाने के बहुत सारे रास्ते हैं यह हमें डिसाइड करना है कि कौन सा लेना है और कौन सा छोड़ना है मोहित, वो जमीन हाइवे से लख्य है अच्छी इन्विस्मेंट है कल वहाँ नया आश्रम खुल सकते है हमारे भक्तों को सहुलियत होगी लेकिन वो आदिवासियों की जमीन है और लीगल हम उसे खरीद नहीं सकते वो मैं देख लूँगा यह गलत है मैं आपका साथ नहीं दोगा मुझे जॉब से निकाल दी हूँ लेकि सर आज भी मैं उस आश्रम का ट्रस्टी हूँ मेरे साइन के बिना ना वो पैसे यूज नहीं कर सकते तुमर पास डोनेशन और लैंड डिटिल्स है अजर्ट, सब कुछ है मेरे पास यह लक्षमन क्या चीज है स्वामी अगर सपेरा है तो लक्षमन उसके पिटारे का सांप और उसे में ले लिया उसने स्वामी को लेकिन ये सांप कब पलटके स्वामी को काटेगा ये कोई नहीं जानता अगरे काजल का अगरे अंदर का घुसे जा रहा है को नो तुम लोग दिखने रहा है क्या मुंबई पोलीस काजल का अगर अगर में नहीं है उदर नहीं प्री किदर है ौौौ मेरे भाई के आगर को अपने घर से जादे मेरे भाई के घरमे जैती है साonstras कुलीस सामने खडिये और को सबसुडने की बाद कर रहे है एह कांजल का है उसका फोन सेपा रहा है एकनाद्गागा! खाज, गाज! पुर्पो, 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 पुर्पो! अरुषा, अरुषा, पुराएरिया सील्गरो! करने जाता प्रणील, पुर्पो, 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 इसे काजल कता है? यह थे कॉड़ा अर्मॉल है इसको नियूट्त, प्त्थर से सर्फोरा गया इसको मटर इपन मिला? नहीं सर्फ, यह मोबाईल और फर्स मिले इसको है इसका है? काजल का है? हाँ साहब, यह काजल काईब हो बाइल है इसको डीकोड करो, जी सर्श बॉड़ी को पोस्माटन के बेज़ दो और पीम रिपोर्ट जल से चाहिए मुझे सर पलक कभी कुछ पता नहीं है इसकी छोटी बेटी, काजल की बहन, वो पिछले 15 दिनों से घर पर नहीं है इससे पूछो, तो कहता है बाहर गई है, आज आएगी सर, उस लड़की के साथ जरूर कुछ हुआ है पहले क्यों नहीं बता है, हाँ, मिसिंग कम्पलेंट क्यों नहीं की नहीं कहा है पलक? उन्हीं लोगों के पास उन्होंने काजल को बारा है तुम जानते हैं उन्हों को? दो हपते पहले काजल आई थी घर पे बाबा, बाबा, पलक आए अरे, क्या हुआ, बोलोगी? एक फोन आया था तो उन्होंने कहा कि पलक को किटनेप कर लिया है क्या? यह देखिए अपने देखा गई पलक को पलक कुली के पास नहीं कुछ जीमांड़ की उन्होंने? हलो, देखिए, हम लोग गड़ी ब्लोग है आपको देने के लिए हमारे पास कुछ नहीं प्लीज बता दिजे मेरी बहन का है तुमारा पैसा नहीं चाहिए बस तुम्हें हमारे लिए एक काम करना होगा कैसा काम? स्वामी निरंजन तुम्हारे मालेक यानि एमन के घर आने वाले स्वामी के साथ उसने शारीरिक संबंद बनाया थे पता नहीं सर या तो काजल ब्लेकमिल हो रही थी इसका मतलब है मास्टर माइंड कोई और है उनके कहने पर वो आश्रम में वीडियो दिखाने के ले गई थी लेकिन वो वापस आई तो उनका फोन बं था वलक का कोई पता नहीं था इसलिए काजल डर गई थी साज बोल रहा है ना? अगर जूट निकला तो याद राग हाँ सर, साज बोल रहा हूं सर जल्दी कल सर सर, आम यह अलग अगल चेक करना होगा यह पलक की किड्नैपिंग, यह स्वामी जी का मैटर यह अलग है पहले इस पलक को ढूणते एक काजल का मोबल डिकोड करो पता करो उसको किस नंबर से कॉल आया था फोकर सर, अरे विकास बेठा दिखती नहीं आजकल ममी घर में एभी सीड़ी पढ़ा रही है क्या राउल, क्या बात कर रहा है यार, हमें छोटा बच्चा है वो अर्सुन, बाहर जादा घुमब बाहर भूत पढ़ने वाला भूत बाबा आया है बाबा हाँ, तरको पकड़ ले जाएगा नहीं, नहीं, भूझे नहीं पकड़ेंगे क्यों? क्योंकि अब मैं बच्चा नहीं, मेरी तो शाधी हो गई ना? साला, इधर अपनी को लड़की नहीं मिल रही और यह बोल रहा है, इसके शाधी हो गई है मैं जूट नहीं बूड़ रहा बता, तेरी बीवी का नाम के है हाँ, हाँ, बता बलक चलो, मैं चलता हूँ हाँ, बाए सार, यह मोई सज बोल रहा है तो बोलाग दॉलर के बाद सच है लेकिन इसके इंट्री आशरम के अकाउड में नहीं यह अलग स्क्याम है इसे कहते हैं, शद्दा का बाजान सर, यह काजल का फोन डिकोड हो गया है, सर उसमें एक वीडियो मिला है, यह देखिए सर, यह काजल का ट्रैप है सौमी जी ने तो कुछ भी नहीं किया सर, काजल को एक आगमी पलक के लिए भी ब्लैकमेल कर रहा था उसके भी मेसेज़िस है पॉन में, अच्छा, तो यह सब खेल स्वामी को बद्दाम करने के लिए चल रहा था और इसलिए एक काजल को मार गिये सर, अगर यह सच है तो क्रोनोलाजी देखी जाए तो बलग भी जिन्दा नहीं हो सकते कि लक्षमन का अंगल भी चेक करना होगा क्योंकि मोहित के टर्मिनेशन के बाद और सौमी के आरेस्ट होने के बाद सब कुछ लक्षमन का हो जाता सर, अगर बाबा ने कुछ नहीं किया तो फिर यह काजल सेक्शुली अप्टिव कैसे थी क्योंकि उसके फोन से तो कोई बाइफ्रेंड वाला अंगल पता नहीं चल रहा सर, हेमन्द काजल इसके घर पर काम कर रही थी यह काजल के बारे में बोलते हुए भी हेमन्द हिचकी चा रहा था यह लगता है दोनों में कुछ ना कुछ तो रिष्टा है यह तो यह भी लगता है कि शायद यही मास्टर माइंड है सर, फिर तो सुभाज भी रडार पर है वो काजल से नफरत करता था पता नहीं क्यों सर, शाब पता करो इस फैमिले की सारे कुंड़नी चाहिए भूज़ए गाणे जबाओ सर, यह पलक स्कूल से गाया भूए उसकूल से लेगे उसके घर तक का CC2 पोटेज कलेक्टर है आसर मैंने जूट कहा था स्वामी जी ने मुझे मोहित से पे जूटा इल्जाम लगाने के लिए कहा था कोई भी गुरू गुरुदक्षिना उसी से लेता है जो उसका सबसे करीबी शिश्य हो तुम मुझे आज गुरुदक्षिना दोगी जो मैं कहूंगा तुम मोहित पे जूटा इल्जाम डालोगी अगर मैं उनकी बात नहीं मानती तुम मेरी नौकरी चली जाती इसले मैंने जूटा बयान दिया बोल रहा था ना, मेरी बीवी है यह तो सच कहा रहा था अच्छा यह उत्ता है, सुहा करते मनाई की नहीं अबे, क्या भात कर रहा है मनाई होगी लेकिन वैसी वाली नहीं मनाई होगी हैना? वैसी वाली? वैसी वाली मतलव? अरे मतलव, यह दे यह दे जी जी जी, जी जी, जी, एसे थोड़ी होत्ते शुवागरा बड़े वच्च, यही सब कुछ करते है पर तूहीत बोल रहा था ना, तूह बड़ा हो गया है या, बड़ा तो हो गया है पल्लक यह दोनों है ना, मिरे, मिरे दोस्त है अब ना, हम तीनों मिलके स्वागरात मनेंगी स्वामी जी, हमें मालू मैं आपको फ्रेम किया गया है आपको क्या लगता है, किसने किया होगा? मोहित, उसे आश्रम के बारे में सब पता था और उसे आश्रम की परवा भी नहीं थी उसने वो ही किया, जो आपने किया, जूटा इल्जाम हमने कोई जूटा इल्जाम नहीं लगाया वो मामता हमारे पास खुद आए थी उसे ने स्टेटमेंट दिया है, कि आपने उसे दस लाग रुपे दे दे जूटी कावाई देने के लिए ऐसा कुछ नहीं है, ये सब मोहित हमें बदनाम करने के लिए भूल रहा है ये लक्षी मिन बटो हो सकता है, क्योंकि आपके आरेस्ट होने के बाग, तारे आकाउंट्स और याश्रम किसके अंडर होगा है? आप गलत समझ रहे हैं, मैं इमानदार हूँ अच्छा, तो फिर वो दो लाग डॉलर के इंट्री क्यों नहीं है? लीगल फॉमलिटीज की वज़े से हमें वो डोनेशन रिटेन करना पड़ा लीगल प्रोसीजर कंपलीट होते हुए, वापस ले लेंगे वो एकनाथ अच्छा बाप नहीं है हमेशा दारू पिके आता है और बच्चियों को मारता है पलक का खयाल रखने के लिए काजल वहाँ नोकरानी का काम कर रही थी और यह सुभाज का क्या मैटर है? वो काजल को गाली क्यों देता है? उसके घर में आग लगी उस काजल की वज़े से सोनम का रिष्टा बड़े घर में तै हुआ था बड़ी पार्टी थी मैडम लेकिन काजल के खबर बाहर आई और उन्होंने रिष्टा ही तोड़ लिया खान यह ममता को दो लाख रुपे दिये थे किस ने दिये थे पता करो कि दो लाख टू लाख डॉलर यह दो का अकड़ा बहुत खटकरा है सर काजल के पीम रिपोर्ट के अनुसार काजल के मुर्डर से पहले उसके साथ कंसेंशुल सेक्स हुआ था रीजन ओफ डेथ है एक्सेसिव ब्लड लॉस पत्थर से उसका सर खोड़ा गया था सर और टाइमिंग ओफ डेथ है रात को बारा से दो के बीच सर मैंने हेमन की सीडीयर चेक की उसमें सर उसके मोबाइल लोकेशन रात के ग्यारा से एक बज़े तक विराजनगर में थी जहाँ पे काजल का मरड़ा दू इन दोनों ने सौमील को फसाने का प्लान बनाया सर ये हमन पूरी तरह कर्जे में डूबा हुआ है के काजल तो टूल थी असलिक गेम प्लानर तो ये हमन थै खान ये थे करेक्ट हो सकती है क्योंकि आश्रम को कोई आदमी जिसने इंफरमेशन दी बिना इंफरमेशन के ये नहीं हो सकता ये मोहित और लक्षी मन इन दोनों में से कोई तो हमन से मिला ओगा काजल को जीस नंबर से फोटो आया था वो नंबर ट्रैक बेक की है ये सर फेक आइडिय है हमन को बुला सर जी सर उस रात में विराज नगरी था मेरे कुछ बिसनेस के काम से गया था इसका DNA करा आओ डिना टेस्ट कियो सर्चो कि हमको मजा आता है अमको DNA DNA करने में DNA खेलते हैं लोग जल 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 बड़ लेकिन मेरा आई आई आगई आई चिलाएगी जल्दी करो जल्दी करो आरे टेंशन मतले आई चिलाएगी आई आई तुमने क्या देखो तू तेरी हालत देख काकू अरसुन अगर तुने बाहर कुछ बोला ना तो तू सीधा जाएगी अनदर सब्सक्राइब, किड्नेप करके लाईए ना तू इसको, हमाला सग्रम हाइथी है. ताई, ताई, उठो ना, क्या है पलग, बोलना? ताई, बात्रूम चलो ना मेरे साथ, तुम्हों पता ना, मुझे अंधिरे से डर लगता है, चलो ना, ताई, जब मैं नहीं रहूँगी, तो क्या करेगी? तुझे करना होगा ना, सब कुछ अकेले? अपने डर से जीतना होगा, दुनिया से लड़ना होगा, कैसे करेगी फिर? मुझसे नहीं होगा, ताई. और तुम कहा जाने वालियों मुझे छोड़के, मेरी शादी हो जाएगी, तो मैं चली जाओंगी, ना? तुमसे? धीरे, पापा. उसे कौन शादी करेगा, ताई? तुम यहीं रहोगी, मेरे साथ. और मैं भी शादी नहीं करूँगी. फिर हम दोने एक दूसरे के लिए काफी है, कोई नहीं चाहिए हमें. सर, यह मोहीत, ममता और विद्या के कॉल रेकॉर्ड. मामला गडबड है, सर. सर, यह ममता ने मोहीत के ऊपर सेक्सियल असल्म के चार लगाए दे. लेकिन फिर भी अभी बहुत दूसरे के कॉंटेक्ट हुए है. यह दोनों भी अश्रम से जा चुक है, लेकिन विद्या, जो अश्रम के अकाउण देखती है, यह लगा तर इन दोनों के कॉंटेक्ट में है. मतलब वो विद्या है जो मोहित को information दे रहे थी सर और ये विद्या और मोहित सिरिफ दोस्त और कलिग ने उससे भी जादा है उनके message conversation पड़े मैंने अच्छा ये देखे ये दोनों ने मिलके किये गुड जब खान सर और एक बात मोहित ने दो लाग रुपे ट्रांसपर के 3 सिदो का आकरा किसको किये शालिनी भळा मतलब जी ये शालिनी भळा करने मुझे क्या पड़ग चचेरी बह्येने तुमारी मोहित ने स्वामी जी के खिलाफ बोलने के लिए दो लाख रुपई दिये खे ना तुम्हें यह जूट है वो पैसे मैंने नहीं थी एक क्रिमिनल कितना भी होशार क्यों नहों वो गल्ती जरूर करता है यह रहा तुम्हारे प्यार का कच्छत चित्था तुमने तुम्हारे मोबाईल से पलक का फोटो निकाला और वो उस सौमी जी को लोगों तक पहुचाने में तिन रात एक किये मैंने और इतना सब करने के पावजूत उन्हों ने क्या किया एक जटके मैं मुझे बाहर निकाल दिया और घुसा आया था सर ना पदला लेना चाहता था फिर विद्ध्या ने मुझे बताया कि वो हेमंत के घर जा काजल ले कि लिए तुमारा काम कर दिया था फिर भी तुमने काजल को मारा क्यों नहीं सर अमने काजल को नहीं मारा और पलक जिंदा है क्या मार दिया यह सब अम तो पलक को छोड़ने ही वाले थे लेकिन वो भाग गई सिर, कहां गई पताने, वो जहां से गायव होगी, वो लोकेशन पता है तेरे को? यहां सिर. क्या, क्या हालत करके रखी उसकी? वो बहरे चाहेगी वो. जितने मजे करने थे कर लिये ना, अब और मजे करने जाओगे ना, तो पकड़े जाओगे. कुछ तो करना होगा उसका. सिसीडीवी चालो है. यह उरत कौन है और पलक इसके साथ क्यों गई? सर, वैसे तो पलक का घर यहां से दोर नहीं है, लेकिन फिर भी वो घर नहीं गई, इस उरत के साथ बे. शायद यह मोहित से बचने के कोशिश कर रही है. शायद ने लाल सडी पहिन है. यहां आगे एक बाबा बैटता है, वो काला जादू करता है. उसके यह बहुत दूर दूर से अवरत यहां आती है. वो सब लाल सडी पहिन के ही आती है. मुझे लगता यह आवरत भी वहीं से आई है. मुझे ने कुछ ने किया साफ़ाएं आए जाप वहीं से पुजा कर वाते हैं. ए मुझे मत सिक आई है. मत सुन, पर लेगे. यह आई थी तेरे बस? तो आगले दिन का सूरज नया होगा अलग होगा अलग है शुट इसे डोंग लोगों के वज़े अपना देश पीछ रहे है समझे तो जैला और अदेस्स ने नहीं से अग्षाण तो अदेस्ट नहीं अदेस्ट के भी अधारिश तुम दोनों का भी नाम देगे मेरे साथ और अग्र एक केस में अंदर गए ना तो जीन्दग इन्दग बन जाएगी जया.. नहीं.. दूदे नुटे.. शूदे.. शूदे.. जोदे.. रहाँ, मेरी… कर दो.. solve.. पूर्च पूर्च पूर्दू कर यहीं पेश्च और तुम अपने बेटे के लिए एक लड़की की पूरी जिन्दगी खराब कर दी और खुद को मा बोलती है अरे अवरत जात पे धबाए तु धबाए तु धबाए तु दबाए जबाए लेके चलो इसको जाल, जाल, जाल! नई, भापन दो बोजे, दूराटे, आसे! अरे, अरे मैं भापू दो? इसली आसल लिए की दा, दूराटे! पलकी बाबा है तुम्हारे! बाबा नई है! नाक्षियस ऐए! मा क्ये मंड़ी के इदिदी का रोज मलत्कार्त करता था? बाबा, मैंने समक्ष करके देख लिए. पलक का कुछ पता नहीं जलुए. विद्नेपर्स को भी खॉल किया था, पर उनके फोन आ रहे हैं. पुच्छ समच्नियारे, मैं कासी लेक्टियाँ उपलक कुछ. वैं आरगती, बाबा. बाबा, बाब. इनने तो जान्से माटालूंगा? प्लेज, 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 प्लेज. प्लेज, प्लेज. दीदी, जब तक घर पेधे, तब तक मैं सेवती. लेकर जयदेए दीदी काम पैर सलीजाती. अप्वै, टेझ, प्लेज, प्लेज, प्लेज. लेज... बेदेगे, बेदेगे, बेदेगे... बुच्छे थमकीत वेता था, इसको बताया, तुचांग से मादेगे, इसलिए में चुप एडीसर, इसलिए उसने मेरा घरचाने काम बनेगे, इसलिए शुबादाई के साथ चलेगे, लेकिन मा तो मेरे साथ हिस्से में बुरा हुआ। अलग, तुमने ये बात बता कर बहुत बहादूरी का काम किया है, मैं तुम्हें प्रामिस देता, जिसकिसी ने तुम्हेरे साथ ये सब कुछ किया, उसको छोड़ूँगा नहीं। बोल, नशी के आलत, पोश्च नहीं रहता, जानवर बन जाता हूँ। तुम्हेरी तुम्हेरी, पर खान, खान. और हैवान है सरीय, हैवान. बड़े बेटी ने छोटी बेटी को बचाने के लिए अपनी फरवा नहीं की, भविष्य खराब कर डाला. तुन्हें उसके साथ भी रेप किया। करते हो गई तौप, करते हो गई। काजल अपने जिन्दगी से हार मान चुकी थी। इसलिए तुन्हें जब रेप किया ना तो उसने प्रोटेस नहीं किया था। इसलिए पीम रिपोर्ट में रेप कंक्लूड नहीं है। मता, क्यों मारा काजल को? महीनी मारा साप, मैं उस रात सो गया था। रात पर मेरी नीम कुली, मैं मोहरी के तरप जा रहा था। मुझे कुछ आवाज्य सुनही आए। कौन था टेरेस में? काजल नहीं मुझे बुलाया था, डरी हुभी थी वो मुझे पलक को ढूड़ने के लिए तेरी मदद चाहिए। मुझे असा लगता है, मैं जब काम पे जाती हो, तो बाबा पलक का बलतकार करते हैं। उसके साथ जबर्दस्ते करने की कोशिश करते हैं। एक बर पलक मिल जाएगे ना, तो हम दोन हमीशा के लिए आँसे चले जाएगे। जीज मेरी मदद कर दे। पर मैं तेरे सिवा और किसी पर नहीं बरुसा कर सकती। मैं किसे तुझ पर बरुसा करो हाँ? तुने स्वामीची के बार में भी मुझे नहीं पता है? निउस से पता चला है मुझे. वो तो मैंने स्रिफ इसी विय किया! क्यूंकि पलक कि नप पर नहीं कहा था… मैंने उसको बचाने के लिए सब किया। मतलब एक बेहन को बचाने के लिए, दूसरे बेहन की जिंदगी बरबात कर दी? मतलब? तेरी न्यूस जैसे ही टीवी पे आई ना, शाम ने मुझसे रिष्टा तोड़ दिया है. उसके घरवालों का कहना है कि एक बेहन ऐसी, तो दूसरी भी वैसी ही होगी. थंदे वाली कहा है मुझे तेरी वजेसे गाजल! यहने ऐसी खुछ भी जानभुझ के नहिं किया, मुझे कुछ नहीं पता था इन सब के बारे में. यह से मुझे मुझे माफ कर दे, तुम सॉरी मैंने कुछ भी जानभुझ के नहीं किया. अगर तुझे लगता है कि मैंने चान भूज के किया है, तो तुझे जो हुसाही लगे तुँ वो कर सकती है। हम दोलों एक दूसरे का राज जानते थी। हम दोलों ने चूप रहे ना ठीक समझा। इसलिए हम दोलों ने मिलके काजल की बोड़ी को ठीकाने लगा। इस राक्षत से तो हमें कोई उमीद नहीं थी। लेकिन तुम? तुम तो बहन थी ना उसकी। उसका दर्द समझ सकती थी ना तुम? तुम से मदद मांगने आई और तुमने उसी को मार दिया। ले जो इसको। बाकी के आसूं जेल में भाना चल। हम सिर्फ नाम के लिए अपग्रेट हो रहे हैं। लेकिन है हम आज भी जानवरी। खान कभी-कभी इंसान ने अपने आगे का सोचना चाहिए। अगर यह काजल हुआ जब उस-काबाप उसके साथ जबरदस्ति कर रहा था उसी वक्त हमरे पास आते एल पिलीड के पास जाते एक तो उसके साथ यह नहीं होता। अन्यय करने वाले स्यदा अन्यय संहिन करने वाला guelnतार होता है। अगर आने वाले संकट के बारे में हमें फुड़ी बीतता ला हूँ तो मुझे लगता है हमार सदे कुछ नहीं होगा सही सब्सक्राइब बीज़ी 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 प्रेक लेगता है हमार सदे कुछ नहीं हो चाहँ